हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 5.7 का क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं क्या है। If y equal to 500 e की पावर 7x plus में 600 e की power minus seven x, then show that d square y by d x square equal to 49y। हमें यहाँ पे y दे रखा है और इसकी हेल्प से हमें डबल डेरिवेटिव 49y के इक्वल प्रूव करना है। तो देखते हैं कैसे करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले y equal to लिखो क्या है, 500 e की पावर 7x plus में 600 e की पावर माइनस सेवन एक्स। हमें निकालना है d square y by d x square. तो पहले क्या करेंगे हम यहाँ पे derivative with respect to x, y का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा d y by d x, हमारा 500 एज इट is, e की पावर सेवन एक्स का e की पावर सेवन एक्स और सेवन एक्स का क्या हो जाएगा सेवन, फिर प्लस में यहाँ पे 600 as it is into e की पावर माइनस सेवन एक्स, e की पावर माइनस सेवन एक्स का माइनस सेवन एक्स का क्या हो जाएगा इंटू में माइनस का सेवन। ये आ गया मेरे पास। अब यहाँ पे एक छोटी सी बात बता दूं, आपके मन में चल रहा होगा सर 500 को ऐसे कैसे कैसे लिया आपने, 500 का जीरो क्यों नहीं किया आपने डेरिवेटिव। देखो बच्चों, अगर यहाँ पे 500 अकेला होता, e की पावर सेवन एक्स ना होता इसके साथ, तो हम इसका जीरो लिख देते हैं। बट यहाँ पे e की पावर सेवन एक्स, x की टर्म का कोई फंक्शन मल्टीप्लाई में है तो ये जीरो नहीं होगा, ये एज it is रहेगा हमारा, क्योंकि ये इसके साथ मल्टीप्लाई होके ये वेरिएबल काउंट हो रहा है पूरा का पूरा। आ गई बात समझ में। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करके लिख दो, d y by d x equal to क्या आ गया यहाँ पे 500 इंटू सेवन, मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, इंटू ई की पावर सेवन एक्स, यहां पे माइनस का साइन सेवन इंटू सिक्स हंड्रेड ई की पावर माइनस सेवन एक्स, ठीक है। और फिर इसका करेंगे हम derivative with respect to x, तो इसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा d square y by d x square equal to, यहां पे five hundred, five hundred into seven था, e की पावर सेवन एक्स का e की पावर सेवन एक्स और सेवन एक्स का इंटू सेवन, यहां पे minus sign seven into six hundred e की माइनस सेवन एक्स, तो माइनस सेवन एक्स का क्या हो जाएगा फिर माइनस सेवन हो जाएगा। तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं, यहाँ पे d square y by d x square किसके इक्वल आ गया हमारा, यहाँ पे देखो 500 into seven into seven e की power seven x, minus minus plus हो जाएगा seven into seven six hundred e की माइनस सेवन एक्स। क्लियर है या नहीं? अब इन दोनों टर्म में से आप जल्दी से मुझे बता दो कॉमन क्या नजर आ रहा है। सेवन इंटू सेवन भी कॉमन है, सेवन इंटू सेवन भी कॉमन है, ले लो वही कॉमन। तो d square y by d x square equal to Seven into seven common, अंदर क्या बच गया 500 ई की पावर सेवन एक्स और यहाँ पे प्लस में 600 ई की माइनस सेवन एक्स। अब जल्दी से नजर ले जाओ ऊपर, यहाँ पे ये किसके इक्वल है, y के इक्वल, तो यहाँ पे मैं y पुट कर सकता हूं या नहीं कर सकता हूं सर। तो यहाँ पे d square y by d x square equal to seven seven जा फोर्टी नाइन इंटू वाई आ गया या नहीं, यही तो प्रूव करना था। तो यहाँ पे क्या हो गया, left hand side equal to right hand side के। अब देखो बच्चों, क्वेश्चन अगर nexa classes से आपको अच्छे से समझ में आते हैं तो प्लीज अपने टीचर के लिए एक चैनल को सब्सक्राइब दे के जाना है, क्योंकि मुझे भी मोटिवेशन मिले, हम भी जल्दी से 1 मिलियन पे पहुंचे और हम भी कह सके कि nexa classes की 1 मिलियन फैमिली है और आप उसके क्या होंगे, सदस्य होंगे। तो मुझे भी खुशी मिलेगी, आपको भी खुशी मिलेगी कि हम जिस चैनल से पढ़ते थे वो इतना ग्रो कर चुका है आपकी मदद से। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना और ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देना। जूनियर्स को जरूर बता दिया करिए, जो हमारे six seventh eighth nine tenth eleventh के बच्चे हैं उनको भी बताइए nexa classes के बारे में, और मैं आपका सपोर्ट करूंगा, आप भी चैनल को सपोर्ट करते रहिए। Thank you students.